आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी SCHOLARSHIP FORM दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत इंटरमीडिएट में फ्रेश फॉर्म को कैसे अप्लाई करते हैं, इसके लिए आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, फॉर्म को फिल करते वक्त आपको किन बातों का ध्यान में रखना है, इसके बारे में आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी लेके आए। सो अगर आप लोग भी इंटरमीडिएट में अपना फ्रेश यानी एक नया फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो कंप्लीटली जरूर देखिएगा। पूरी उम्मीद है कि अगर आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देख लेंगे तो दोस्तों आप लोग भी इंटरमीडिएट में आप लोग अपना फ्रेश फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर आप लोग भी यूपी स्कॉलरशिप का दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत इंटरमीडिएट में अपना एक फ्रेश फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ बातों का यहाँ पर ध्यान रखना है। सबसे पहले नंबर पे अगर आपने फर्स्ट ईयर यानी ग्यारहवीं में स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिलअप किया था और आपका वो फॉर्म या खो गया है या फिर आपका रिजेक्ट हो गया या फिर और कारण से आपका आय जाति का मिसमैच हो गया था और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, तो आप लोग को यहाँ पे बता दें आप लोग इंटरमीडिएट में अपने फॉर्म को रिन्यूअल करेंगे। आप लोग अपने फॉर्म को यहाँ पर नया फिलअप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आप लोग अपनी डिटेल को फिल करेंगे, जैसा कि अपना नाम हो गया, हाई स्कूल की मार्कशीट का रोल नंबर हो गया, हाई स्कूल की पास सीनियर हो गई, ये सारी चीज़ आप लोग जैसे ही टाइप करेंगे नए रजिस्ट्रेशन में आपका जो रजिस्ट्रेशन है नया नहीं होगा, आपका पुराना यहाँ पर शो हो जाएगा और आपको लिख के एक मैसेज आ जाएगा कि आप लोग इस रजिस्ट्रेशन के माध्यम से अपना एक रिन्यूअल फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। अब बात करेंगे कि इंटरमीडिएट में कौन स्टूडेंट यहाँ पर अपना फ्रेश फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर बता दें कि इंटरमीडिएट में वो स्टूडेंट यहाँ पर अपने फॉर्म को फ्रेश फिलअप कर सकते हैं जिन्होंने यहाँ पर फर्स्ट ईयर में अपने फॉर्म को फिलअप नहीं कर पाए थे या फिर किसी वजह से रह गए थे। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर ऐसे थे जिन्होंने अपने फॉर्म को तो फिल कर लिया था जो कि कॉलेज में सबमिट नहीं कर पाए, या फिर आपके फर्स्ट ईयर में डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट थे। तो ऐसे स्टूडेंट यहाँ पर इंटरमीडिएट में अपने फ्रेश यानी एक नया फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जो इस कैटेगरी में स्टूडेंट आते हैं वो स्टूडेंट यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि उन स्टूडेंट पे यहाँ पर क्या डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है फॉर्म को फिल करते वक्त। सबसे पहले नंबर पे आप लोग देखिएगा कि इंटरमीडिएट के जो रजिस्ट्रेशन है वो दस जुलाई दो हज़ार बाईस से स्टार्ट कर दिए गए थे, लेकिन फॉर्म भरना यहाँ पर अठारह अगस्त दो हज़ार बाईस से स्टार्ट किए थे। और यहाँ पे देखिएगा कि इसकी जो लास्ट डेट है वो भी वेबसाइट पर शो नहीं हो रही है, हार्ड कॉपी सबमिट करने की भी यहाँ पर लास्ट डेट अभी शो नहीं हो रही है, लेकिन करेक्शन डेट अभी शो हो रही है, जो कि अगर आपके फॉर्म को फिल करते वक्त किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो आप लोग अपने फॉर्म में बाद में करेक्शन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका एक फ्रेश फॉर्म है और आपने अभी तक कॉलेज में जमा नहीं किया और आपके फॉर्म में मिस्टेक हो जाती है तो दोस्तों आप लोग इस करेक्शन डेट का इंतजार बिल्कुल भी मत कीजिएगा, आप लोग अपने फॉर्म को दोबारा से नया फिलअप कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होगी, इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और लेकिन अगर आपका रिन्यूअल है और आपके फॉर्म में मिस्टेक हो गई है और लॉक भी हो गया है तो दोस्तों आप लोग मजबूरन बीस बारह दो हज़ार बाईस को अपने करेक्शन डेट का इंतजार कीजिएगा, करेक्शन के लिए फॉर्म ओपन किए जाएंगे। बात करेंगे इंटरमीडिएट में नया फॉर्म को फिल करने के लिए आपके पास ये डॉक्यूमेंट होना अनिवार्य है। सबसे पहले नंबर पे आपके पास हाई स्कूल की मार्कशीट, दूसरे नंबर पे आपने फर्स्ट ईयर यानी जो भी लास्ट क्वालिफिकेशन की है उसकी मार्कशीट होना अनिवार्य है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपकी फैमिली का इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप लोग यहाँ पर जनरल ओ बी सी से हैं तो आपकी जो फैमिली की इनकम है वो दो लाख से ऊपर की नहीं होनी चाहिए। और अगर आप लोग एस सी एस टी से हैं तो दोस्तों आपकी फैमिली की इनकम ढाई लाख रुपए से ऊपर की नहीं होनी चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ ही में अगर आप लोग यहाँ पर O B C S C S T से हैं तो दोस्तों आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। साथ में दोस्तों अगर आप लोग चाहें तो डोमोसाइल लगा सकते हैं, लेकिन डोमोसाइल का फॉर्म को फिल करते वक्त आपको डोमोसाइल देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कॉलेज में आपको सबमिट करने पड़ सकता है, तो इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ में दोस्तों आपकी बैंक पासबुक होना अनिवार्य है। बैंक की पासबुक में आपका जो नाम है वो हाई स्कूल की मार्कशीट से मैच होना चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपका आधार कार्ड होना अनिवार्य है। आधार कार्ड की यहाँ पर कुछ शर्तें हैं, वो समझना आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा कि आधार कार्ड में आपका नाम और date of birth, high school की मार्कशीट और दोस्तों आपका अगर कास्ट सर्टिफिकेट है इससे मैच होना चाहिए। साथ ही में आपके बैंक अकाउंट से भी आपका नाम मैच होना चाहिए, बिल्कुल सेम होना चाहिए, इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ में आपके आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और वो मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, उस पर इनकमिंग आउटगोइंग की सुविधा रेडी होना चाहिए, क्योंकि जब भी आप अपने फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आपको आगे चल के के वाई सी करनी पड़ेगी, जिसमें आपके आधार कार्ड पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, वो आप लोग ओ टी पी टाइप करके आप लोग अपने फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे, तो इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। साथ में यहाँ पे आपका आधार कार्ड बैंक अकाउंट से लिंक होना अनिवार्य है। अगर आपका लिंक नहीं होगा तो आपको स्कॉलरशिप के चांसेस काफ़ी कम हो जाएंगे, तो इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपका आधार कार्ड बैंक अकाउंट से लिंक होना अनिवार्य है। साथ में दोस्तों आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी होना चाहिए। साथ में आपने अपने कॉलेज में जो फीस जमा की थी उसकी फीस की रिसिप्ट होना अनिवार्य है। साथ ही में अगर आपके फैमिली में राशन कार्ड है तो दोस्तों आप लोग राशन कार्ड को ज़रूर लगाइएगा, तो क्योंकि दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत राशन कार्ड का नंबर और राशन कार्ड की हार्ड कॉपी कंपलसरी कर दिया गया। और अगर आपके पास राशन कार्ड नहीं है तो भी आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास राशन कार्ड है तो आप लोग ज़रूर राशन कार्ड के नंबर को फिलअप कीजिएगा। साथ में दोस्तों आपके पास पासपोर्ट साइज एक फ़ोटो होना चाहिए। साथ ही में आपको यहाँ पर इंटरमीडिएट के फॉर्म को फिल करने के लिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा नॉन रिफंडेबल फी, जो कि मैंने यहाँ पर लिखना भूल गया था। ये फीस आपको ज़रूर डालनी पड़ेगी और ये फीस नॉन रिफंडेबल जो फीस होती है जो कि आपको कॉलेज से रिसीव होगी, तो आपको अपने कॉलेज में आपने जो भी फीस जमा की थी उनसे सर से पता कर लीजिएगा कि सर हम अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, उसमें हमें नॉन रिफंडेबल फी फिलअप करना है, तो वो आपको बता देंगे। बाकी आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं, अपने फॉर्म को फिल करने के बाद आप लोग अपने ड्राफ्ट फॉर्म को कॉलेज में ले जाके चेक कराइएगा और जब आप लोग के सर बता दें कि ये फॉर्म बिल्कुल सही है, उसके बाद आप लोग खुद भी एक बार अच्छी तरीके से चेक कीजिएगा। इसके बाद ही आप अपने फॉर्म को लॉक करा के कॉलेज में सबमिट कीजिएगा। बात करेंगे कि अगर आपके पास ये डॉक्यूमेंट कंप्लीट है तो आप लोग किसी भी साइबर कैफे पे जाके अपने ऑनलाइन आवेदन को कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आप लोग खुद से करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग ये वेबसाइट को ओपन करने के लिए आपको अपने पीसी, लैपटॉप, फ़ोन से यूज़ करना चाहते हैं, गूगल क्रोम ब्राउज़र का यूज़ कीजिएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप मोड का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग हमारी तरह गूगल को ओपन कर पाएंगे। गूगल पे आपको साधारण से टाइप कर देना है U P scholarship. U P scholarship type करेंगे, पहले नंबर पे आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी scholarship dot U P dot in. जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम आ चुके हैं यूपी स्कॉलरशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग भी saxenatechnical की वीडियो को रेगुलर देखते हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को, तो दोस्तों आप लोगों को बता दें आप लोग सबसे बड़ी चीज़ मिस कर रहे हैं, क्योंकि saxenatechnical चैनल पे आपको रेगुलर जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं जो कि पाँच से दस किए जाते हैं। अगर आप लोग भी किसी भी कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी इस क्वेश्चन के आंसर, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इस क्वेश्चन के आंसर अगर आप लोग भी देना चाहते हैं तो अभी saxenatechnical को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपके यूट्यूब ऐप में आपको ये क्वेश्चन आंसर और साथ ही में आपको वीडियो शो होने लगेंगी। तो अभी जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इन क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा और आपको रेगुलर पाँच से दस क्वेश्चन नए देखने को मिलेंगे। अब बात करेंगे यूपी स्कॉलरशिप के एक नया फॉर्म जो कि इंटरमीडिएट का फिल करके आपको लाइव दिखा रहे हैं। तो आपको यहाँ पे स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे आना है, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर तीन तरह के ऑप्शन ओपन किए गए हैं। जैसा कि सबसे पहले बॉक्स का मतलब ये है कि आप लोग यहाँ पे समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश इस कैटेगरी में आते हैं, केवल एस सी एस टी और जनरल के हिंदू स्टूडेंट यहाँ पर अपने फॉर्म को फिलअप करेंगे। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा अन्य पिछड़ा वर्ग यानी समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश, इसमें आते हैं ओ बी सी के केवल हिंदू स्टूडेंट यहाँ पे अपने फॉर्म को फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन और दिया गया अल्पसंख्यक वर्ग समाज कल्याण उत्तर प्रदेश, और यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर माइनॉरिटी कैटेगरी। इसमें आते हैं दोस्तों यहाँ पे मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन धर्म के सारे स्टूडेंट, और जो यहाँ पर ओ बी सी या फिर जनरल दोनों कैटेगरी के हैं तो दोनों कैटेगरी के स्टूडेंट इस वाले यानी थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फॉर्म को आवेदन करेंगे। आप लोग को यहाँ पे बता दें इन कॉलम में भी आपको तीन तीन कॉलम मिलेंगे। इनके बारे में आप लोग यहाँ पे समझिएगा कि प्री मैट्रिक का मतलब होता है नाइन्थ और टेंथ, और ये आपको ऑप्शन तीनों में देखने को मिलेगा। साथ में अगर आप लोग यहाँ पे देखिएगा कि पोस्ट मैट्रिक, इंटरमीडिएट, फ्रेश, ये भी आपको तीनों कैटेगरी में ऑप्शन देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पे post matric other than intermediate, ये भी आपको तीनों में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आप लोग को बता दें तीनों के फॉर्म को फिल करने का तरीका बिल्कुल सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। हम बात करेंगे यहाँ पर इंटरमीडिएट की, तो हम यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जो कि सब में अवेलेबल है। आप लोग पोस्ट मैट्रिक, इंटरमीडिएट, फ्रेश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हमारे सेशन दो हज़ार बाईस तेईस का जो फॉर्म है रजिस्ट्रेशन वो यहाँ पर ओपन हो चुका है और ये कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं दोनों के लिए अवेलेबल है। आप लोगों को सबसे पहले आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करनी है, आप लोग जहां पढ़ाई कर रहे हैं वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। साथ में यहाँ पे शिक्षण संस्था जहाँ पे आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं अपने कॉलेज स्कूल का नाम आप लोग यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना वर्ग को सिलेक्ट करना है कि आपकी जाति क्या लगती है, तो वो जाति आपको यहाँ पर फिलअप करना है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना धर्म देखने को मिलेगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप लोगों ने गलत ऑप्शन पे क्लिक किया तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपना धर्म देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग वीडियो को फिर से जरूर देखिएगा और समझिएगा, तभी आपको यहाँ पे अपना धर्म देखने को मिलेगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फुल नाम जैसा कि आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट और आधार पर लिखा हुआ हो बिल्कुल सेम आपको यहाँ पर लिखना है। साथ में फादर नेम, मदर नेम ये आपको कैपिटल अक्षर में और हाई स्कूल की मार्कशीट के हिसाब से ही फिलअप करना है। साथ में आपको अपनी date of birth, date of birth आपको वही फिल करनी है जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट और आधार कार्ड पे मैच खा रही हो।
साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको जेंडर सिलेक्ट करना है। साथ में यहाँ पे हाई स्कूल आपने कौन सी सन में पास आउट किया था वो सन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। हाई स्कूल कौन से बोर्ड से किया था उस बोर्ड का नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत इस बार सारे बोर्ड को ऐड कर दिया गया, आप लोग अपने हिसाब से बोर्ड को यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने हाई स्कूल का रोल नंबर को फिलअप करना है। जैसा कि हम यूपी बोर्ड से हैं और हम यहाँ पे अपने हाई स्कूल के रोल नंबर को फिलअप करेंगे। हाई स्कूल हमने कौन से कॉलेज से किया था उसका नाम हमें यहाँ पे फिलअप करना है। हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है हम उसे यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पे अगर चाहें तो पी एन टी नंबर दे सकते हैं, अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आप लोग चाहें तो ईमेल I D दे सकते हैं, अन्यथा आप इसे छोड़ सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा। पासवर्ड आपको कैसे बनाना है यहाँ पे एग्जाम्पल समझिएगा कि आप लोग अपने नाम का पहला अक्षर बड़ा बनाइएगा। एक स्पेशल कैरेक्टर बना सकते हैं जैसा कि एट the rate हो गया, हैज हो गया, डॉलर का निशान हो गया, एंड का निशान हो गया, कुछ इस तरह के। और आगे आप लोग वन टू थ्री फोर तक बना दीजिएगा, आपका पासवर्ड बन जाएगा। इसी हिसाब से आपको यहाँ पे अपना कंफर्म पासवर्ड करना है, कैप्चा फिल करना है, सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद हमारा दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत ग्यारहवें बारहवें का जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर मिल चुका है। फ़ोन से कर रहे हैं जो स्टूडेंट, इसका पी डी एफ बना लीजिएगा या फिर आप लोग इसे सेव करके ज़रूर रखिएगा। साथ में आपको यहाँ पे जो डिटेल बेसिक इन्फॉर्मेशन दिख रही है इसे आपको एक बार अच्छी तरीके से चेक कर लेना है। इस डिटेल में अगर आपने कोई भी गलती कर दी है तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन कर लेना है, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन अगर आपने इसमें गलती कर दी है तो आप लोग अपने आगे फॉर्म में करेक्शन नहीं कर सकते, इसका आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। फाइनली मेरा रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब मैं चलते हैं लॉगिन पे। फॉर्म को लॉगिन करने के लिए आपको उसी वेबसाइट पे बैक आना है और यहाँ पे फ्रेश लॉगिन वाला ऑप्शन मिलेगा। इन चारों कॉलम के बारे में मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। प्री मैट्रिक का मतलब होता है नाइन्थ और टेंथ, इंटरमीडिएट का मतलब होता है first year inter, post matric मतलब होता है यहाँ पे इंटर से ऊपर जो भी आते हैं course U G P G technical diploma के ऑल स्टूडेंट। तो हम यहाँ पे इंटरमीडिएट का फॉर्म को फिल कर रहे हैं, बारहवीं का फॉर्म फिल कर रहे हैं फ्रेश, तो हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमें जो रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिलअप करना है। हमने जो पासवर्ड बनाया था वो हम यहाँ पर फिलअप करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट करने के बाद हमारे सामने हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पे कुछ इस तरह का ओपन होके आ जाएगा। जो भी स्टेप हम यहाँ पे कंप्लीट करते रहेंगे यहाँ पे उसके सामने ग्रीन कलर के टिक लगते रहेंगे। पहली स्टेप हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है, ये पहला बॉक्स पूरा ग्रीन हो गया है। इसी हिसाब से हमें यहाँ पे सारी स्टेप को, यानी जो हमारी सात स्टेप है, इन्हें सारी को कंप्लीट करना है। और जब भी कंप्लीट करेंगे तो हमारे सामने सब में ग्रीन कलर के टिक लग जाएंगे। फॉर्म को फिल करने के लिए आपको थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, छात्रवृत्ति हेतु आवेदन पत्र भरे, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
फॉर्म भरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का फॉर्म फिल करने के लिए ओपन हो गया है। ऊपर हमें रजिस्ट्रेशन की डिटेल देखने को मिलेंगी और यहाँ पे हमें व्यक्तिगत वितरण हमें यहाँ पर फिलअप करना है। सबसे पहले नंबर पे हमें यहाँ पे अपना फुल एड्रेस लिखना है। अगर हम ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो हम यहाँ पे विलेज का नाम लिखेंगे और यहाँ पे तहसील और डिस्ट्रिक्ट लिखेंगे। और अगर हम आप लोग बता दें कि कस्बे से हैं तो आप लोग सिटी टाउन का नाम लिखेंगे। और अगर आपका प्रेजेंट और करंट एड्रेस सेम है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अन्यथा हम दोनों में अलग अलग एड्रेस भी फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके फैमिली में राशन कार्ड है तो आप लोग राशन कार्ड की संख्या यहाँ पर फिलअप जरूर कीजिएगा। ध्यान देने वाली बात यह है कि उस राशन कार्ड में आपका नाम होना अनिवार्य है, तभी आपको यहाँ पर फिलअप करना है। साथ में हाई स्कूल के प्राप्तांक, पूर्णांक, साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना क्लास को सिलेक्ट करना है कि आप ग्यारहवीं के लिए आवेदन कर रहे हैं या बारहवीं के, ये क्लास को सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपने कब एडमिशन लिया था वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। आपके बोर्ड का पंजीकरण क्या था वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। साथ में आप अपने बोर्ड का नाम यहाँ पे फिलअप कीजिएगा, आप अपने बैंक का नाम फिल कीजिएगा। साथ में आपकी बैंक का अकाउंट किस डिस्ट्रिक्ट में आप लोग उसे फिलअप कीजिएगा। ऐसा कोई इशू नहीं है कि आप लोग किसी अदर डिस्ट्रिक्ट में पढ़ाई कर रहे हैं और किसी अदर डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे बैंक अकाउंट लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपका अकाउंट उत्तर प्रदेश का होना अनिवार्य है। साथ में आपको यहाँ पे ब्रांच का नाम यहाँ पे लिखना है, आपका I F S C code यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। आपके बैंक अकाउंट पे नाम क्या दिया है बिल्कुल सेम आपको लिख देना है। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर, यहाँ पे कंफर्म अकाउंट नंबर, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप आवासनीय या फिर दिवा है। दिवा का मतलब होता है कि आप अपने कॉलेज से डेली अप डाउन कर रहे हैं या फिर आपके कॉलेज में हॉस्टल की फैसिलिटी है तो आप लोगों ने हॉस्टल ले रखा है, आप लोग हॉस्टल से अप डाउन कर रहे हैं तो आप लोग आवासनीय छात्र होंगे, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके कॉलेज की एनुअल नॉन रिफंडेबल फी क्या है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आप विकलांग हैं, अगर आप लोग हैं तो आप उसकी डिटेल को फिल कर सकते हैं, अन्यथा आपको इसे फिलअप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपने गत वर्ष का वितरण यहाँ पर देना है, जैसा कि आपको पिछले वर्ष में स्कॉलरशिप मिली थी या नहीं, अगर नहीं मिली है तो डबल जीरो कीजिएगा। साथ ही में यहाँ पे कक्षा ग्यारह डालेगा क्योंकि इंटर का आप लोग फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। और इसके बाद आपका फर्स्ट ईयर में आप पास हुए थे, प्रमोट हुए थे, उसकी डिटेल यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पे आपको अपना पूर्णांक फिलअप कीजिएगा, प्राप्तांक फिलअप कीजिएगा, आपकी परसेंटेज यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएगी। ऐसा कोई इशू नहीं है कि आपके साठ परसेंट मार्क्स होंगे तभी स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। आपकी कितनी भी परसेंट हो, बस आप लोग पास हो या फिर आप लोग प्रमोट हो, आप लोग अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपने कॉलेज का नाम को फिल करना है। इसके बाद जो कॉलेज यहाँ पे आपको कैप्चा दिया है ये आपको फिल करना है, डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है।
सबमिट करने के बाद हमारी सेकंड स्टेप यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे हमारे टिक भी लग चुके हैं। अब आ चुके हैं हम यहाँ पर फोटो को अपलोड करें। फोटो अपलोड करने से पहले आपको ध्यान देना है कि आपका फोटो सादा सिंपल होना चाहिए, फोटो का साइज बीस के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए और फोटो का फॉर्मेट है वो कि यहाँ पर J P G and P N G में आप लोग अपलोड करेंगे। इसके अलावा आप लोग और किसी फॉर्मेट में फ़ोटो को अपलोड नहीं कर सकते हैं। फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पे फ़ोटो प्रारूप अपलोड करें, आपको इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। यहाँ पे आपकी अपनी डिटेल देखने को मिलेगी। फोटो का साइज यहाँ पर बीस के बी का होना चाहिए, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, और J P G P N G में होना चाहिए। फोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पे चॉइस फाइल पे आपको क्लिक कर देना है आप, और यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। चॉइस फाइल क्लिक करके आपका फोटो यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपने फोटो को अपलोड कर लिया और हमारा जो फोटो है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर व्यू हो चुका है। फोटो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने तीन स्टेप को कंप्लीट कर लिया। तीनों स्टेप है हमारे यहाँ पर शो हो रही हैं। आप लोग को यहाँ पे बता दें अब आपको चौथी स्टेप पे क्लिक नहीं करना है, आपको डायरेक्टली क्लिक करना आय एवं जाति प्रमाण पत्र हेतु सत्यापन करें, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद हमारे सामने रजिस्ट्रेशन की डिटेल यहाँ पर ओपन हो चुकी है। तो हम अपने आय प्रमाण पत्र के प्रमाण पत्र क्रमांक को ऊपर फिलअप करेंगे और सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र को यहाँ पर फिलअप करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे, सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सारी इन्फॉर्मेशन को फिलअप करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर हमारे आय प्रमाण पत्र की डिटेल ओपन हो गई है। हम इसे एक बार कंफर्म करेंगे और वेरीफाई इनकम डिटेल इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे आय प्रमाण पत्र की डिटेल सक्सेसफुल सबमिटेड हो चुकी है। और अगर आप लोग O B C, S C, S T से हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र की डिटेल ओपन कर दी जाएगी। तो आपको यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र का क्रमांक और आवेदन आवेदन नंबर, प्रमाण पत्र नंबर और आपको अपनी जाति को सिलेक्ट करना है। इसके बाद कैप्चा फिल करना है, सबमिट कर देना है। सबमिट के बाद आपको फिर से जाति का पूरी डिटेल देखने को मिलेगी। आपको यहाँ पे वेरीफाई कर देना है, सारी इन्फॉर्मेशन ठीक है तो। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमने आय एवं जाति का वेरिफिकेशन सक्सेस कर लिया। सक्सेस करने के बाद हमारे सामने यहाँ पे ग्रीन टिक लग गए हैं और ये ऑप्शन हमारे चार तक ग्रीन हो चुके हैं। पांचवें स्टेप में हमें यहाँ पर आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करना है। आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करने के लिए हमारे आधार कार्ड की डिटेल हाई स्कूल की मार्कशीट और फॉर्म से मैच होनी अनिवार्य है। और यहाँ पे आधार का वेरिफिकेशन करने के लिए आपको यहाँ पे पंजीकरण हेतु आधार डालें, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर फॉर्म ओपन हो गया है। लेकिन यहाँ पे आधार कार्ड, डेमोग्राफी एवं ऑथेंटिकेशन करने के लिए यहाँ पर इनकी भी कुछ शर्तें हैं जिसके बारे में आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। आपका जो नाम और डेट ऑफ बर्थ ये हाई स्कूल की मार्कशीट और आधार कार्ड से मैच होनी चाहिए पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे अगर आपकी मिसमैच है तो दोस्तों आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन यानी तीन चांसेस देखने को मिलेंगे। आप लोग अपने आधार कार्ड के नंबर को यहाँ पे फिलअप करेंगे, कंफर्म आधार करेंगे और यहाँ पे डिक्लेरेशन देंगे, कैप्चा फिल करेंगे, वेरीफाई करेंगे। अगर आपके आधार कार्ड से नाम और डेट ऑफ बर्थ मैच नहीं होती, मिसमैच रहती है, तो आपका एक ऑप्शन यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। इसी हिसाब से आप लोग तीन बार ट्राई कर लेंगे तो आपका यहाँ पर जो फॉर्म है यहीं पर लॉक कर दिया जाएगा। इसके बाद आप अपने फॉर्म को दोबारा से फिलअप कर सकते हैं या फिर आप लोग इस फॉर्म का चौबीस से अड़तालीस या फिर छियानवे घंटे तक इंतजार कर सकते हैं। अगर छियानवे घंटे में ये फॉर्म ओपन नहीं हुआ तो दोस्तों आपको यहाँ पर दोबारा से नया ही फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा, जैसा कि आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट और आधार कार्ड पे रिकॉर्ड दिया हो। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको आधार की ऑथेंटिकेशन करना है, ये भी आपको यहाँ पर तीन चांसेस दिए जाएंगे। तो फाइनली हम यहाँ पर करते हैं अपने आधार कार्ड को वेरीफाई, आधार नंबर दोनों में फिलअप करेंगे, डिक्लेरेशन देंगे, कैप्चा फिल करेंगे, वेरीफाई करेंगे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आधार कार्ड सक्सेसफुल वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे टिक भी लग चुका है और यहाँ पे आधार कार्ड पंजीकरण सफल भी लिख के आ चुका है। सेकंड स्टेप पे जाएंगे ओ टी पी वेरिफिकेशन के लिए, तो हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन होके आएगा। हमारा नाम और डेट ऑफ बर्थ कंफर्म फिर से कराएगा। इसमें भी आपको बिल्कुल तीन चांसेस देखने को मिलेंगे। आपके जो भी आधार कार्ड पे मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके लास्ट के चार डिजिट शो होगा, उसी नंबर पे ओ टी पी सेंड किया जाएगा। आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त कोई और अदर नंबर फिलअप किया उस पर ओ टी पी नहीं जाएगा। ओ टी पी सेंड करने के लिए यहाँ पे सेंड ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद हमारे जो मोबाइल नंबर पे है वो ओ टी पी सेंड कर दिया गया है। हमारे मोबाइल नंबर की यहाँ पे चार लास्ट के डिजिट शो रहे हैं। और दोस्तों आप लोग को यहाँ पे बता दें, अगर आपका ये मोबाइल नंबर बाजी चांस बंद हो गया हो या फिर खो गया है या फिर आपको मालूम नहीं है कि ये नंबर कौन सा फिलअप किया हुआ है और आपके मोबाइल नंबर पे ओ टी पी नहीं आ रहा है, तो दोस्तों आप लोग इस फॉर्म को यहीं से बैक कर दीजिएगा। आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को अपडेट चौबीस से अड़तालीस घंटे में अपडेट कराइएगा, उसके बाद ही आप लोग अपने फॉर्म को आगे फिलअप कीजिएगा, वरना आपका जो फॉर्म है यहीं पे लॉक हो जाएगा अगर आप लोग तीन प्रयास से ज़्यादा कर लेंगे ऑथेंटिकेशन में। तो तो फाइनली हमारा मोबाइल नंबर लिंक है, ओ टी पी भी रिसीव हो चुका है। ओ टी पी फिलअप करेंगे, वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सारी स्टेप लगभग कंप्लीट हो चुकी हैं। जितनी भी स्टेप कंप्लीट की सारे पे ग्रीन टिक लग गए हैं और यहाँ पे भी हमें यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिल रही है।
अपने कॉलेज में जांचने हेतु फॉर्म और खुद से जांचने हेतु फॉर्म का प्रिंट निकालने के लिए यहाँ पे जांचने हेतु आवेदन पत्र का प्रिंट करें, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर फॉर्म ओपन हो चुका है। इसका हम प्रिंट आउट निकलवाएंगे, कॉलेज में जाके चेक कराएंगे, अपने आप भी चेक करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन सही पाई जाती है तो हम आगे इस फॉर्म को लॉक भी करेंगे। सारी इन्फॉर्मेशन हमारी अगर सही है तो हम इसे लॉक करेंगे डायरेक्टली। यहाँ पे जांचने के उपरांत आवेदन पत्र को सबमिट करें। सबमिट करने के बाद हमारा जो फॉर्म है वो तीन वर्किंग डे में मिलेगा। इसके बाद हम अपने फॉर्म को प्रिंट निकालेंगे और कॉलेज में जाके हार्ड कॉपी को सबमिट करेंगे सारे डॉक्यूमेंट के साथ, जो कि मैंने वीडियो शुरू होने से पहले बताया था। लेकिन अगर आपके फॉर्म में मिस्टेक है तो आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आवेदन पत्र को संशोधन करें। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके केवल रजिस्ट्रेशन की डिटेल को छोड़ के सारी इन्फॉर्मेशन को आप लोग एडिट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। तो फाइनली दोस्तों आप लोग कुछ इसी तरह से अपने यूपी स्कॉलरशिप के इंटरमीडिएट के फ्रेश फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद जरूर आई हो। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों से शेयर कर दो ताकि वो लोग भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकें। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो हम मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।